Welcome back to my YouTube channel love your look. आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज मैं इस वाली साड़ी ड्रेपिंग का वीडियो लेके अपने चैनल पे आ गई हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी साड़ी है, डेली वेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट साड़ी है। सो, ऐसी साड़ियाँ बहुत सारे लोगों के पास होती हैं। बहुत सारे लोगों को डेली यूज़ में साड़ी पहनना पड़ता है घर पे। सो, ये वीडियो उनके लिए है ख़ास तौर पे जो डेली बेसिस पे साड़ी पहनते हैं या फिर जिनकी नई नई शादियाँ हुई हैं उनको साड़ी ड्रेपिंग बिल्कुल भी नहीं आती है। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। इसमें मैंने कुछ छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हुए हैं, बहुत ही कम सेफ्टी पिन का यूज़ करके और डेली बेसिस पे आप साड़ी इस तरह से पहन सकते हैं जैसे कि मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। सो इस वीडियो को एंड तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। यहाँ पे मैंने कॉटन का पेटीकोट पहना हुआ है और राइट साइड बांधा हुआ है, आप देख सकते हैं। और लूज़ पेटीकोट होने के बावजूद भी टाइट फिटिंग साड़ी पहन के दिखाऊंगी। कई बार होता है घर पे आप डेली शेववेयर नहीं पहन सकते हैं, इसलिए आपके पास कॉटन का पेटीकोट होता ही होता है ना, तो इस पर भी आप टाइट फिटिंग साड़ी ड्रेप कर पाएंगे। ये रही पूरी साड़ी और पल्लू थोड़ा सा ऑरेंज कलर में है और बाकी आप देख ही सकते हैं ये है साड़ी। पल्लू के अपोजिट साइड से, यानी कि ये वाला जो कॉर्नर है इसको पीछे से घुमाते हुए आगे की तरफ ले आएंगे और आप देख सकते हैं फॉल लगा हुआ है। जब भी आप कोई लाइट वेट साड़ी पहनते हैं तो फॉल लगना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। वैसे हर साड़ी में आपको लगाना चाहिए, बट लाइट वेट साड़ी में आपको ज़रूर से ज़रूर लगाना होता है, जिससे आपकी साड़ी अच्छे से सेट हो पाए। अब आप देख सकते हैं फर्स्ट राउंड की टकिंग मैं इस तरह से कर रही हूँ, बिल्कुल फ्लोर को टच करते हुए। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल नीट एंड क्लीन और टाइट। सबसे मेन बात है आप इसको टाइट फिटिंग करिए, टाइट टक करिए, जिससे आपकी साड़ी पूरी की पूरी अच्छे से टाइट ड्रेप हो। फर्स्ट राउंड का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है साड़ी ड्रिपिंग में, वहीं से आपका जो है टाइट फिटिंग साड़ी ड्रिप स्टार्ट होता है। और फर्स्ट राउंड टकिंग के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं जो पल्लू वाला पार्ट है इसको रफली इस तरह से पकड़ रही हूँ। पकड़ के पीछे से घुमाते हुए इसकी लंबाई चेक करेंगे आपको कितना लंबा पल्लू लेना है। ठीक है, आप देख सकते हैं घुटने तक की लंबाई मैंने यहाँ पे ली है, आप थोड़ा सा लंबा ले सकते हैं। पल्लू छोटा कभी मत रखिए, बिल्कुल देखने में भी अच्छा नहीं लगता है। और देखिए यहाँ से ये बॉर्डर पकड़ के मैं आगे की तरफ देख रही हूँ तो ये उल्टा हो गया। कई बार ऐसा होता है, आप सारे लोगों के साथ हुआ होगा ऐसा, तो ये वाला ज़रूर एक बार चेक कर लिए। पल्लू के प्लीट्स बनाने से पहले इसको चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसको मैंने इस तरह से कवर में टक कर लिया है। थोड़ा सा और इसको आगे की तरफ लूँगी। जो डबल पार्ट में साड़ियाँ होती हैं उसका ये कॉर्नर कमर पे आए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ना। तो इस तरह से देखिए एक बार मैंने मेज़र कर लिया है अपोजिट साइड में, इतना पार्ट मैं छोड़ दूँगी, लगभग एक हाथ साड़ी आपको छोड़ना है, उसके बाद प्लीट्स बनाने हैं। बिल्कुल कैची शेप में आपको इस तरह से प्लीट्स बनाते जाना है। देखिए एक बार मैंने इस तरह से बना लिया है, थंब से इधर दबा रही हूँ और इधर के साइड फर्स्ट फिंगर से। बहुत ही ज़्यादा इजी हो जा हो जाता है। अगर आपको लगे कि हैवी हो गया एक ही साथ जहाँ पे आप सारे प्लेट्स इकट्ठा कर रहे हैं तो आप उसको वो वाला हाथ मूव मत करवाइए। देखिए मैं दूसरा हाथ मूव करवा रही हूँ। मैं लेफ़्ट हैंड से प्लेट्स बनाती हूँ, सॉरी लेफ़्ट हैंड में मैं प्लेट्स पकड़ती हूँ, राइट हैंड से बनाती हूँ। जैसे आप बनाते होंगे जिसमें आप प्लेट्स ज़्यादा इकट्ठा करके पकड़ रहे हैं वो हाथ आप नहीं मूव करवाइए, नहीं तो आपके प्लेट्स गिर सकते हैं। आप दूसरे वाले से अच्छे से प्लेट्स बनाइए, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं।
अब इतना फैब्रिक मैंने छोड़ा हुआ आप देख ही सकते हैं। और इसको टकिंग से पहले एक बार आपको चेक कर लेना है ये फ्लोर टच है कि नहीं। जहाँ से आपको इसको टक करना है ना बेली बटन के सामने, वहाँ से आप एक बार इसको अच्छे से पकड़ लीजिए एक एक प्लीट्स को, जिससे कि कोई प्लीट्स अंदर ना रह जाए। और इसको हल्का सा शेक कर दीजिए टक करने के बाद, जिससे कि अंदर स्प्रेड हो जाए, नहीं तो आपका टमी मोटा दिख सकता है। और इस तरह से एक बड़ा वाला सेफ्टी पिन, पेटीकोट और सारे प्लीट्स को लेते हुए आपको लगाना। देखिए इस तरह से मैंने लगाया हुआ है, बिल्कुल अंदर की तरफ इसको लॉक कर देंगे। ऊपर से थोड़ा सा सेफ्टी पिन दिखेगा, आपकी साड़ी बिल्कुल भी नहीं खुलेगी। आप चाहे जितनी देर पहन के रखिए, डेली वेयर में साड़ी पहनते हैं तो ये सेफ्टी पिन ज़रूर से ज़रूर लगे। अब देखिए यहाँ पे जो इतना फैब्रिक मैंने छोड़ा हुआ उसको वैसे रहने दीजिए, इससे लंबा पल्लू तो नहीं ले सकते हैं ना, तो इसको बाद में एडजस्ट कर देंगे, लगे हाथ पल्लू के प्लीट्स भी बना लेते हैं। आप चाहे तो पल्लू के प्लीट्स बनाने के बाद लोअर प्लीट्स बनाएं, बट इस वीडियो में मैंने इस तरह से बताया हुआ है। देखिए बिल्कुल कैंची के शेप आपको पकड़ना है। देखिए इस तरह से फिर से दिखा दे रही हूँ। इसकी चौड़ाई मैं इतना रख रही हूँ, बाकी सारे प्लीट्स की चौड़ाई इससे हल्की सी और पतली रखेंगे। पहले प्लीट्स की चौड़ाई रहती है तो अंदर अगर आपके प्लीट्स अनइवन रहते हैं ना, वो दिखता नहीं है और बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। देखिए इस तरह से, इस तरह से आपको एक एक प्लीट्स यहाँ से मैं थंब से दबा रही हूँ या फिर फर्स्ट फिंगर से, तो बहुत ही आसानी से बन जाता है। और सारे प्लीट्स की साइज़ एक जैसी रहती है, उसकी चौड़ाई एक जैसी रहती है। तो सारे प्लीट्स बन जाने के बाद आपको इस तरह से एक बार झटक लेना है, जिससे कोई भी प्लीट्स अंदर अगर फंसा रह जाए तो वो बाहर आ जाए। और झटक झटक के आपको ये सारे प्लीट्स अरेंज करने हैं, जिससे कि सामने के प्लीट्स खुद ब खुद सामने आएंगे। देखिए छोटे छोटे पार्ट्स में आपको इसको करना है अरेंज, और अरेंज जो कर लिया है उसको मैंने अपने शोल्डर पे रख दिया है। और इस तरह से झटक झटक के एक पार्ट और पकड़ूंगी इस तरह से। देखिए तो इस तरह से आप अरेंज करेंगे तो बहुत ही इजी हो जाएगा। और अगर आप डेली प्रैक्टिस करेंगे सारी ड्रेपिंग के तो बहुत ही आसानी से आप सारी ड्रेपिंग सीख जाएंगे। अभी शोल्डर पे रखने के बाद मेरे दोनों हाथ फ्री हो चुके हैं। जहाँ से मुझे सेफ्टी पिन लगाना है एक बार मैं वहाँ से अच्छे से इसको पकड़ लूँगी। देखिए इस तरह से पकड़ना है और एक भी प्लीट्स छूटने ना पाए। जैसे आपने फर्स्ट पहली बार बनाया था वही गाइडलाइन बिल्कुल फॉलो करते जाइए और बहुत ही ईजिली आप इसको अरेंज कर पाएंगे। देखिए इस तरह से मैंने सेट कर लिया है। सेट करने के बाद एक सेफ्टी पिन यहाँ पे लगाएंगे अपने शोल्डर पे। देखिए एक बार अच्छे से सारी प्लीट्स मैं सेट कर दे रही हूँ, जिससे बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए। चलिए अब यहाँ पे लगाते हैं एक सेफ्टी पिन। जो मैंने साइड में छोड़ा हुआ था एक हाथ साड़ी, उसको मैंने वैसे ही बिल्कुल छोड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं कमर पे। और इस तरह से एक सेफ्टी पिन आपको छोटा बड़ा कोई भी सेफ्टी पिन लगा सकते हैं। यहाँ से आपका ये दिखेगा नहीं, अंदर से आपको ये सेफ्टी पिन लगाना है। और ब्लाउज़ की जो शोल्डर पे स्टिचिंग होती है ना, उसे थोड़ा सा पीछे लगाए, एक आध इंच पीछे। तो इससे क्या होगा, अगर आप सर पे पल्लू लेते हैं डेली तो कोई काम करते हैं, आपका पल्लू बार बार कंधे से नहीं गिरेगा। अब देखिए यहाँ से ये वाला बॉर्डर इस तरह से पीछे से घुमाते हुए ले आएंगे। बस ध्यान रखना है आपको ये फोल्ड ना हो। देखिए इस तरह से आपको बिल्कुल अच्छे से सेट करते हुए ले आना है। और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक ये है कमर पे आप देख सकते हैं, इसको आपको क्या करना है, राइट हैंड साइड थोड़ी सी जगह इस तरह से लेना है और इसमें इस तरह से हाथ डाल के वो जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको इस तरह से खींच लेना। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए इस तरह से हाथ निकलता है और ये जो इसका बॉर्डर है ना, बॉर्डर पकड़ के आप खींचिए तो बहुत ही अच्छे से कमर पे ये जो है सेट हो जाता है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने खींचा था उसको ट्विस्ट करके टक कर लिया, बाकी जो यहाँ पे टक कर रही हूँ एक बार ध्यान रखेंगे कि बहुत ऊपर की तरफ खींच के ना टक करिए। देखिए मेरी सारी ड्रेपिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक साइड बिल्कुल कमर पे बिल्कुल टाइट फिटिंग हो गया है। थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ने का यही फ़ायदा रहता है। और आप चाहें तो यहाँ भी एक सेफ्टी पिन लगा सकते हैं। देखिए यहाँ का बॉर्डर गिरता रहता है, मतलब चाहती हूँ कि साड़ी एक बार पहनूँ तो दोबारा उसको बार बार सही ना करना पड़े, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सारे प्लीट्स को अरेंज कर लिया है। ऊपर का ये जो पार्ट है इसको हटा के यहाँ पे एक सेफ्टी पिन लगा देंगे। ये सेफ्टी पिन आपका दिखता नहीं है, देखिए इस तरह से छोटा सा सेफ्टी पिन लगाएंगे। ये सेफ्टी आपका, ये सेफ्टी पिन आपका दिखेगा भी नहीं और आपके प्लेट्स इधर उधर नहीं होंगे। आपके मतलब ये चॉइस के ऊपर आपको ये सेफ्टी पिन लगाना है या नहीं लगाना है, नहीं लगाएंगे फिर भी काम चल जाएगा। तो मेरी साड़ी का ये है पूरी ड्रेपिंग। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना। मिलती हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ओम साई राम, अपना ध्यान।